हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? डियर स्टूडेंट्स, आज की इंग्लिश क्लास में हम नाइन्थ क्लास की पोएम पढ़ेंगे और पोएम का नाम है thesnaketrying. जैसे कि इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है, स्नेक मतलब सांप और ट्राइंग मतलब प्रयास करना, कोशिश करना। तो इसमें स्नेक किस तरीके की कोशिश करता है तो इसके बारे में हम जानते हैं। Most of us think of snakes as fearsome symbol of death. तो हमारे में से ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि भाई जो स्नेक्स होते हैं वो एक मृत्यु का बहुत ही भयानक प्रतीक होते हैं, सिंबल होते हैं, भयानक डेथ मीन्स मृत्यु, तो मृत्यु का भयानक प्रतीक होते हैं, ऐसा लोग ज़्यादातर सोचते हैं। But the snake in this poem is itself a victim. लेकिन इस पोएम में जो स्नेक है वो खुद ही बेचारा विक्टिम है, वो खुद ही शिकार है और वो खुद ही बच रहा है। तो आइए शुरू करते हैं हमारी poem. The snake trying, the snake trying to escape the pursuing stick. तो यहाँ पे जो स्नेक है वो ट्राई कर रहा है टू एस्केप, बचने की, किससे? persueing stick, मतलब जो उसके पीछे जो स्टिक आ रही है, जो उसको मारने की कोशिश हो रही है छड़ी के साथ, उससे वो बचने की कोशिश कर रहा है। परसुइंग मतलब उसके पीछे आती हुई। With sudden curves of thin long body, और वो इसके लिए क्या करता है, सडन कर्व्स मतलब बहुत ही कर्विंग करता है, बहुत ही एकदम से मोड़ लेता है वो अपनी थिन लॉन्ग बॉडी में, मतलब बचने के लिए अपनी बॉडी को वो इधर उधर करता है और मोड़ लेता है अपनी बॉडी में ताकि उसको स्टिक ना लगे, इसलिए लेना पड़ता उसको। How beautiful and graceful are his shapes, और जो इस समय जो उसकी ग्रेसफुल और जो शेप्स हैं, ठीक है, जो उसके आकार जो इस समय बन रहे हैं उसके बहुत ही ग्रेसफुल लग रहे हैं, बहुत ही सुहावने, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, ब्यूटीफुल लग रहे हैं, ठीक है। तो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है जब वो बचने की कोशिश करता है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। He glides through the water away from the stroke. तो वो क्या करता है, वो ग्लाइड करता है। ग्लाइड मतलब सरकता है। कहाँ सरकता है वो? थ्रू द वाटर. फिर वो पानी में चला जाता है और वहां पे वो सरकता रहता है पानी के अंदर। फ्रॉम द स्ट्रोक, किससे बचने के लिए? अवे मतलब उससे दूर होने के लिए, स्ट्रोक से, स्ट्रोक जो उस पर प्रहार हो रहा है छड़ी के साथ, उससे प्रहार से बचने के लिए वो एकदम से पानी में से सरकता है। ओ let him go. अब पोएट क्या कहता है कि ओ अरे let him go, उसे जाने दो, ओवर द वाटर मतलब उस जो उसको मार रहा है, जो उस पर प्रहार कर रहा है, उसको कह रहा है कि अरे उसे जाने दो पानी के ऊपर से, into the reeds to hide, और कहाँ पर जाने दो? रीड्स में, जो वहां पे सरकंडे के पौधे लगे हुए हैं पानी में, उनमें से जाने दो, टू हाइड, और अपने आप को हाइड करने दो, छुपा छुपाने दो, विदाउट हर्ट, बिना चोट लगे, मतलब इसको मारो मत, इसको चोट मत पहुंचाओ, इसको पानी में से होते हुए रीड्स में जाने दो। Small and green he is harmless, और पोएट ये भी बताता उसको कि ये तो बेचारा स्मॉल है, ग्रीन कलर का है, he is harmless even to children, और ये बिल्कुल ही हानि रहित है, मतलब इसका कोई भी हानि नहीं है, इवन बच्चों को भी उसका नुकसान नहीं है। Along the sand he lays, he lay अनटिल ऑब्जर्व्ड। तो यहाँ पे पोएट बता रहा है कि भाई एंड चेज्ड अवे, जब तक उसको चेज नहीं किया गया, जब तक उसका पीछा नहीं किया गया, किसका पीछा नहीं किया गया, उस स्नेक का, जब तक उसका पीछा नहीं किया गया, जब तक उसको ऑब्जर्व मतलब जो उसको देखा नहीं गया, तो तब तक क्या हो रहा था, तब तक वो सैंड पे मतलब रेत पे ले लेटा हुआ था, आराम से वहीं पर पड़ा हुआ था जब तक उसको नहीं देखा गया। And now he vanishes in the ripples among the green slim reeds. तो अब उसको देख लिया गया, उसके पीछे स्टिक के साथ प्रहार हो रहा है, उसके स्टिक उसके पीछे लगा हुआ है लड़का। तो अब कह रहे हैं कि एंड नाउ, और अब ही vanishes in the water, अब वो पानी में जाने के बाद वो वैनिश हो गया, गायब हो गया है। इन द रिपल्स, लहरों के बीच में, जो पानी की लहरें हैं उनके बीच में वो गायब हो गया है। Among the green slim reeds, और किसके बीच में चला गया वो गायब होता हुआ, जो ग्रीन कलर की स्लिम पतली पतली जो वहाँ पे रीड्स हैं, मतलब जो वहाँ पे सरकंडे के पौधे हैं उनके बीच में छुप गया है और वो वहाँ गायब हो गया, अब वो दिखाई नहीं दे रहा है। तो इस तरीके से ये बहुत ही सुंदर पोएम WWE Ross की लिखी हुई है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप इस पोएम को ध्यान से पढ़ें और बहुत ही अच्छी पोएम है, बहुत ही आसान पोएम है, आप इसको ज़रूर याद करें। थैंक यू बच्चों, धन्यवाद।